Hello दोस्तों, आप सभी लोगों का फिर से इस वीडियो के अंदर स्वागत करता हूं। इस वीडियो में बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में हम बात करने वाले हैं फ्रेंड्स। जैसे कि आपको थंबनेल देख के तो पता चल गया होगा, इस वीडियो के अंदर हम Fix battery और swappable battery ये दोनों में से कौन सा चूज करना है हमारे auto rickshaw के लिए। वैसे बहुत सारे कंपनी अब भी दोनों भी मॉडल्स को लॉन्च कर रही है मार्केट के अंदर, लेकिन कौन सी auto rickshaw हमें बेहतर साबित होगी और कौन सी auto rickshaw हमें पैसे बचा के देगी और हमारे इनकम को डबल करेगी, ये सब कुछ इस वीडियो के अंदर जानने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखना मत भूलिए। तो चलिए फ्रेंड्स, हमारे लिए कौन सी battery बेस्ट साबित होगी देखेंगे। देखने से पहले हमेशा की तरह एक छोटी सी गुजारिश करूंगा, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना और साथ ही साथ कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ कहना चाहते हैं, कुछ बताना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो के अंदर जाने से पहले एक बात बताना चाहूंगा, मैं यहाँ पे रिसर्च करके और वो हमारा एक्सपीरियंस के हिसाब से मैं यहाँ पे आपको पॉइंट्स बताने वाला हूं, जो आप भी अगर आप लेना चाह रहे हैं आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप चूज करना मत भूलिए। तो चलिए फ्रेंड्स, कौन से कौन से पॉइंट हमें फायदेमंद होंगे Fix battery के अंदर और swappable battery के अंदर और कौन से हमारे लिए डिसएडवांटेज होंगे, ये सब कुछ जानेंगे। वैसे फिलहाल मार्केट के अंदर इलेक्ट्रिक व्हीकल के अंदर तीन तरह के चार्जिंग मॉडल्स हमें देखने को मिलते हैं। एक स्लो चार्जिंग, जिससे हमें घर पे या ऑफिस पे कहीं पे भी हम चार्जिंग कर सकते हैं स्लो। इसके अंदर आपको लगभग 3 से 4 या 5 घंटे लग जाते हैं, जो कंपनी के हिसाब से या battery का कैपेसिटी के हिसाब से इतना टाइम लग जाता है। और सेकंड ऑप्शन हमें फास्ट चार्जिंग का मिल जाता है, इससे हमें 2 से 3 घंटे या 1 से 2 घंटे के अंदर हमारी व्हीकल है फुल चार्ज हो जाती है। ज़्यादातर ये फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन इलेक्ट्रिक कार्स के अंदर देखने को मिलता है, लेकिन फिलहाल कुछ 3 व्हीलर मैन्युफैक्चरर भी auto rickshaw के अंदर ये चार्जिंग ऑप्शन दे रहे हैं। और तीसरा हमें swappable battery के साथ देखने को मिलता है फ्रेंड्स। ये ज्यादातर हमें 2 व्हीलर या 3 व्हीलर के अंदर देखने को मिल रहा है फिलहाल मार्केट के अंदर। इस चार्जिंग ऑप्शन से आपको 10 मिनट के अंदर आपकी battery स्वाइप करके फुल चार्ज वाली battery आपको आपके गाड़ी के अंदर इंस्टॉल करके आप लगातार चला सकते हैं। यहाँ पे हम 3 व्हीलर के अंदर यानी auto rickshaw के अंदर आने वाले दो ऑप्शन के बारे में जान लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे स्लो चार्जिंग और फास्ट चार्जिंग के लिए आपको Fix battery होना जरूरी है। ऑटो के अंदर फिक्स हो जाती है, रिमूवेबल नहीं हो सकती है और निकालने को मुमकिन नहीं होता है। और ये तो हो गया एक ऑप्शन। और दूसरा ये है कि swappable battery, ये दोनों के बारे में हम बात करने वाले हैं। जैसे हम 2 व्हीलर और 4 व्हीलर यानी कार्स के अंदर अगर बात की जाए तो फ्रेंड्स ज़्यादातर कार्स या 2 व्हीलर खुद के लिए लेते हैं, इसके ऊपर कमाने के लिए या अर्निंग के लिए, इनकम के लिए नहीं लेते हैं, तो यहाँ पे ज़्यादा फोकस नहीं करने वाले हैं हम। और साथ ही साथ auto rickshaw में हम फोकस करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पे हम कोई auto rickshaw के जरिए हम अर्निंग करते हैं या हमारा कमाई मंथली इनकम कमाते हैं, तो यहाँ पे बात करने वाले हैं। वैसे भी हम इस चैनल पे ज़्यादातर auto rickshaw के बारे में बात करते हैं, तो उसी के बारे में ज़्यादा डिटेल्स में जानेंगे। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं कि fix battery electric auto rickshaw लेने से क्या क्या हमें फायदे मिलते हैं। इसके अंदर पहला ऑप्शन ये दिखता है हमें, जब हम fix battery वाली auto rickshaw लेते हैं तो battery का भी हमें पैसा चुकाना पड़ता है, तो हमें भी battery की भी ओनरशिप मिल जाती है, ये एक हमारा फायदा हो जाता है। और दूसरा है कि चार्जिंग कॉस्ट और चार्जिंग का ऑप्शन आपको कम हो जाता है। जैसे कि आप घर पे भी चार्जिंग कर सकते हैं, यानी नाइट में आप घर पे चार्ज कर सकते हैं और दिन में आपका बिजनेस चला सकते हैं। तो यहाँ पे चार्जिंग कॉस्ट बहुत ही कम हो जाता है, तो यहाँ पे आपको बचत ज़्यादा हो सकती है। और साथ ही साथ आपके हिसाब से आप चार्ज कर सकते हैं, आपके टाइम के हिसाब से आप डिसाइड कर सकते हैं चार्जिंग का टाइमिंग। और यहाँ पे कुछ auto rickshaw के अंदर फास्ट चार्जिंग का भी ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, तो आप कहीं पे भी फास्ट चार्जिंग का स्टेशन होता है तो वहाँ पे भी जाके बहुत ही जल्दी फास्ट चार्जिंग कर सकते हैं आपके auto rickshaw. हमारे auto rickshaw के अंदर अगर फिक्स battery मिल जाती है तो हम घर पे चार्ज कर सकते हैं, ये तो ऑप्शन आप पहले ही सुन चुके हैं। लेकिन यहाँ पे एक फ़ायदा और मिल जाता है, जैसे कि अगर हम कम वोल्टेज से यानी स्लो चार्जिंग करते हैं तो battery की साइकिल्स यानी battery की लाइफ बहुत ज़्यादा मिल जाती है आपको। जब हम फास्ट चार्जिंग से कंपैरिजन करते हैं स्लो चार्जिंग के, तो स्लो चार्जिंग के अंदर आपकी battery की लाइफ ज़्यादा बढ़ने वाली है। इन सभी के अलावा अगर auto rickshaw के अंदर फिक्स battery आपको ऑटो बनाने वक्त ये हमको फिक्स मिल जाती है, तो यहाँ पे जो वेट डिस्ट्रीब्यूशन होता है सस्पेंशन के ऊपर वो सही तरीके से और प्रॉपर तरीके से डिज़ाइन करती है कंपनी, तो यहाँ पे एक अच्छा ऑप्शन और मिल जाता है। और इसके अलावा भी यहाँ पे आपको वाटरप्रूफ की भी battery मिल जाती है और साथ ही साथ ज़्यादा मुमकिन है कि आपके सीट के नीचे या कहीं पे आपके auto rickshaw के कहीं पे हिडन चैम्बर यहाँ पे fix battery के लिए यहाँ पे दिया जाता है, तो आपकी battery बहुत ही सेफ प्लेस में रह जाती है। तो ये तो थे फ्रेंड्स fix battery के फायदे। और यहाँ पे इसके अपोजिट में आपको यानी fix battery के नुकसानात भी उतने ही होते हैं। सबसे पहले दिक्कत ये आती है फ्रेंड्स, अगर आप मेन सिटी में होते हो तो आप अगर गलियों में कहीं पे भी रेंट रूम में होते हो तो आपको ऑटो खड़ा करने की जगह नहीं मिलती है, यानी पार्किंग स्पेस नहीं मिलती है आपको। तो आप ऑटो कहीं पे दूर पे खड़ा करते हैं और घर पे शाम में रेस्ट लेने के लिए आते हैं, तो आपको ऑटो चार्ज करने का मौका नहीं मिलता है। अगर आप चार्ज करना चाहते हैं तो वहाँ पे कोई भी आपको राज़ी नहीं होता है, क्योंकि दूसरों के घर में करंट बिल तो देना ही पड़ता है ना। और ये बात यहाँ पे बहुत ही दिक्कत वाली बात है फ्रेंड्स। और इसके अलावा यहाँ पे battery की अगर लाइफ के बारे में बात करी जाए तो फ्रेंड्स, यानी आपको जल्द से जल्द 1 साल या 2 साल के अंदर आपको battery रिप्लेस कराना पड़ता है। तो आपको battery अगर रिप्लेस कराते हैं तो बहुत ही ज़्यादा खर्चा आता है फ्रेंड्स। अगर आपको नवी auto rickshaw की बात की जाए तो इसके अंदर आपसे ज़्यादा पैसा battery का ही रहता है। तो अगर आप 2 साल के अंदर भी आप battery रिप्लेस कराते हैं तो उतना पैसा देना पड़ता है, आपकी बचत का खर्चा होने वाला है। तो ये भी हमारे को नुकसान होने वाला है fix battery के अंदर। और इसके साथ साथ अगर हम चार्जिंग टाइम की बात की जाए तो फ्रेंड्स हमें बहुत ही ज़्यादा टाइम लेने वाला है फुल चार्ज होने में। कुछ auto rickshaw फास्ट चार्जिंग को ऑप्शन दे रही है auto rickshaw के अंदर, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे auto rickshaw के अंदर फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन नहीं मिलता है आपको। तो आपको चार्ज करने के लिए 4 से 5 घंटा तो लगाना पड़ता है चार्जिंग के लिए।
तो इतना टाइम वेट करना पड़ता है। अगर दिन में आपको चार्जिंग खत्म हो जाती है तो 4 से 5 घंटा आपको वेस्ट करना पड़ता है टाइम, कमाई यहाँ पे कम होने के ज़्यादा चांसेस हुए। इसके अलावा इसका रेंज भी एक पर्टिकुलर कंपनी की तरफ से दिया गया हुआ रेंज होता है और जो कंपनी की तरफ से रेंज दिया होता है उसके अंदर तो हमें कम मिलता है और साथ ही साथ एक बार चार्ज करने पर उतना ही रेंज हम जा पाते हैं। लेकिन हमें ज़्यादा जाना चाहते हैं, ज़्यादा रेंज कवर करना चाहते हैं तो फिर से हम चार्जिंग लगाना ज़रूरी हो जाता है। तो यहाँ पे आपको रेंज की भी दिक्कत आ सकती है। इसके अलावा सबसे बड़ी दिक्कत है फ्रेंड्स, जैसे कि आपको लॉकडाउन के बारे में तो आपको पता होगा, तो शायद अभी फ्यूचर में कभी भी लॉकडाउन गिरेगा तो 1-2 महीना तो घर पे बैठना पड़ता है। जब घर पे हम बैठते हैं या आप सिटी में होते हैं तो गांव जाते हैं तो auto rickshaw को वहीं पे छोड़ के अगर गए हैं तो 1-2 महीना तो आप रह जाते हैं। तो यहाँ पे चार्जिंग आपके ऑटो को लगाना पड़ता है और यूज़ करना पड़ता है, क्योंकि आपकी ज़्यादातर यूज़ नहीं करेंगे तो battery की लाइफ भी डैमेज हो सकती है। तो फ्रेंड्स ये थे फिक्स battery के फायदे और नुकसानात। अब हम चलते हैं swappable battery के अंदर हमें क्या फायदे मिलने वाले हैं, क्या नुकसानात मिलने वाले हैं। वैसे फ्रेंड्स swappable battery के अंदर बहुत सारे फायदे हैं हमें। जैसे कि फ्रेंड्स आपको आपकी battery के बारे में टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि अगर आप चार्ज करना चाहते हैं तो 10 मिनट के अंदर आप स्वाइप करके आपकी फुल battery ले सकते हैं चार्जिंग स्टेशन से। और दूसरा, आपको चार्जिंग करने के लिए आपको पार्किंग की ज़रूरत नहीं है। आप auto rickshaw कहीं पे भी रुका के वहां से आप battery रिमूव करके आप चार्जिंग स्टेशन से दूसरी battery फुल battery लेके जाके आप auto rickshaw के अंदर इंसर्ट करके आप auto rickshaw चला सकते हैं। और इसके अलावा सबसे बड़ी फायदेमंद बात यह है कि फ्रेंड्स battery की लाइफ के बारे में आपको कोई चिंता नहीं है, क्योंकि आपके पास battery होल्ड नहीं करते हैं तो आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है battery के लाइफ के बारे में। क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे battery हमेशा एम्प्टी battery रिप्लेस होते जाती है, तो आपको battery की लाइफ के बारे में या battery के डैमेज के बारे में या साइकिलिंग के बारे में, battery साइकिल्स होते हैं उसके बारे में कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं पड़ती है। ये सबसे बड़ी अच्छी बात है फ्रेंड्स। और इसके अलावा भी और एक सबसे बड़ा फायदा हमें ये मिलता है फ्रेंड्स, auto rickshaw का जो प्राइस है बहुत ही कम हो जाता है, क्योंकि हम auto rickshaw के साथ battery नहीं खरीद रहे हैं तो इसके लिए यहाँ पे प्राइस बहुत ही कम हो सकता है auto rickshaw के लिए। और इसके साथ साथ यहाँ पे लॉकडाउन की अगर बात की जाए तो फ्रेंड्स जैसे कि fix battery के अंदर हमें नुकसानात के अंदर वो नुकसान दिखा हुआ है, तो यहाँ पे फायदेमंद बात हो जाती है। जैसे कि आपको एक महीने के लिए लॉकडाउन अगर गिर गया तो आप बाहर नहीं निकल सकते हैं, तो आपकी auto rickshaw कहीं पे खड़ा करें तो battery लेके जाके स्टेशन में देने के बाद आपकी auto rickshaw बिना battery के रह जाती है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आ सकती है, क्योंकि फ्रेंड्स आपके battery डैमेज होने के चांसेस तो नहीं है यहाँ पे। जब आपको लॉकडाउन ओपन हो जाएगा तो जाके वो स्वैपिंग स्टेशन से फिर से battery लेके आप auto rickshaw चला सकते हैं। वैसे swappable battery के साथ बहुत सारे फायदे हमें दिखते हैं, लेकिन हम यहाँ पे डिसएडवांटेज भी कवर करने वाले हैं। यहाँ पे अगर नुकसानात की बात की जाए तो फ्रेंड्स सबसे पहले हमें ओनरशिप की बात आ जाती है। जैसे कि अगर आप auto rickshaw खरीद रहे हैं तो यहाँ पे battery को पैसा आप नहीं दे रहे हैं तो आपको यहाँ पे ओनरशिप नहीं रहती है battery के ऊपर। कंपनी की battery के ऊपर ओनरशिप रहती है, या swappable जो भी स्टेशन से आपको battery मिली है वह उसी का ओनरशिप रहता है battery के ऊपर। ये तो हो गई battery की ओनरशिप के बारे में। लेकिन जब हम पहली बार auto rickshaw लेने जा रहे हैं, स्वैपिंग battery के साथ लेने जा रहे हैं तो यहाँ पे एक कंफ्यूजन बना रहता है, जैसे कि स्वाइपेबल स्टेशन आपको अवेलेबल कहाँ पे होंगे और कितना चार्ज करेंगे, ये सबसे बड़ी दिक्कत और कंफ्यूजन रहने वाली है फ्रेंड्स। क्योंकि यहाँ पे battery हमेशा आपको रिप्लेस करना पड़ता है स्वैपिंग स्टेशन पे, तो स्वैपिंग स्टेशन पे आपको पैसा देना पड़ता है चार्जिंग के लिए। तो यहाँ पे मुमकिन हो सकता है यहाँ पे कुछ चार्जिंग स्टेशन ज्यादा चार्ज कर सकते हैं, कुछ कम कर सकते हैं, और इसके अलावा जो चार्जिंग स्टेशन आपको मिली है उसी के पास जाके आपको रिप्लेस करना पड़ता है। हर एक चार्जिंग स्टेशन पे यहाँ पे रिप्लेस नहीं होता। एग्जाम्पल आप अपे auto rickshaw को अगर लेंगे तो ये sun mobility चार्जिंग स्टेशन से टाई अप किए हैं, तो यहाँ पे sun mobility आपको अवेलेबल होगा, वहीं पे जाके आपको रिप्लेस करना मांगता है, दूसरे जगह आपको ऑप्शन नहीं मिलता है। तो ये बहुत ही कंफ्यूजन और ये एक डिसएडवांटेज हो जाता है। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर हम बात की जाए तो ओनरशिप तो आपको battery पे नहीं मिलती है, तो अगर आप battery चोरी हो जाए या डैमेज हो जाए तो कंपनी आपसे पूरा पैसा वसूल करेगी। तो ये भी एक सोचने वाली बात है फ्रेंड्स। मुमकिन है कि यहाँ auto rickshaw के अंदर अगर battery चोरी हो गई है तो आप पूरा पैसा पे करना पड़ता है। और यहाँ पे एक चॉइस भी होता है कि जो battery है उसी के अंदर जीपीएस लगे होता है ट्रैक करने के लिए, और कोई डैमेज कर देता है या डैमेज हो जाती है आपसे तो कंपनी को पूरा पैसा आप पे करना पड़ता है। तो ये डर रह जाता है battery को कहीं डैमेज ना हो जाए, क्योंकि battery आपके ओनरशिप में नहीं है। और इसके अलावा अगर electric auto rickshaw ले रहे हैं स्वाइपेबल battery के लिए तो आपको सिटी के अंदर बेहद जरूरी चलाना है, क्योंकि अभी इतना पॉपुलर नहीं हुआ है स्वाइपेबल स्टेशन हर गांव में अवेलेबल हो या सिटी की में अवेलेबल हो। तो इसीलिए जब हम गांव के लिए अब auto rickshaw ले रहे हैं तो आपको स्वाइपिंग स्टेशन नहीं मिल सकते हैं, या आप सिटी से कहीं दूर 50 या 60 किलोमीटर पे आप दूर होते हैं तो आपको स्वाइपिंग स्टेशन नहीं मिलता है। तो ये भी एक डिसएडवांटेज हो जाता है। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर रेंज की बात की जाए तो स्वाइपिंग battery के अंदर बहुत ही कम देखने को मिलता है, क्योंकि यहाँ पे स्वाइपिंग का ऑप्शन हमें मिलता है तो battery कम दी जाती है आपको, तो battery कम मिलने से आपको रेंज भी कम हो जाता है। तो यहाँ पे आपको रेंज कम मिल रहा है तो हमेशा आप स्वाइप करने में ही एक टेंशन लगा पाल के बैठ जाते हैं, तो कब खत्म हो जाएगी, कब स्टेशन पे जाना है, ये सब टेंशन लगे रहता है। तो यहाँ पे रेंज भी आपको कम देखने को मिलता है स्वाइपिंग battery के साथ। इसके अलावा सबसे बड़ी दिक्कत की अगर बात की जाए तो फ्रेंड्स फिलहाल मार्केट के अंदर जो स्वाइपिंग battery के साथ आपको auto rickshaw अगर मिल रहे हैं, अगर ले रहे हैं तो आपको फ्रेम टू सब्सिडी को एलिजिबल नहीं है। हाँ, कुछ स्टेट्स यहाँ पे दे रहे हैं, लेकिन ज्यादातर स्टेट्स अभी अवेलेबल नहीं है कहीं पे भी फ्रेम टू सब्सिडी। तो यहाँ पे ये एक हमारे को दिक्कत आ सकती है, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे अगर आपको battery तो आप पैसा नहीं पे कर रहे हैं, एक स्वाइप यानी रेंटल लेके चला ले रहे हैं, और यहाँ पे बॉडी के ऊपर आपको अगर फ्रेम टू सब्सिडी अगर कुछ ना कुछ मिल जाती तो आपको auto rickshaw बहुत ही कम प्राइस में देखने को मिलती थी, बहुत ही अच्छा फायदा हो जाता। इन फ्यूचर लेके आ सकती है गवर्नमेंट, शायद जब लेके आएंगी तो हम अपडेट करते रहेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वो वाला वीडियो भी आपको फ्यूचर में मिल जाएगा अगर गवर्नमेंट आपको दे देती है फ्रेम टू सब्सिडी। तो फ्रेंड्स इसके अलावा अगर स्वाइपिंग स्टेशन की अगर बात की जाए तो फ्रेंड्स स्वाइपिंग स्टेशन कहाँ कहाँ पे है, कितने हैं, फिलहाल मार्केट के अंदर कौन से कौन से कौन से स्वाइपिंग स्टेशन है, कौन सा बेहतर है, ये सब डिटेल्स आपको अगली वीडियो में देखने को मिलेगी। तो इसीलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, अगली वीडियो तक इंतजार करना, फिर उसके अंदर हम मिलेंगे और उसके बारे में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स ये थे fix battery और swappable battery के अंदर प्रोस और कॉन्स। तो फिलहाल यहीं पे खत्म करते हैं वीडियो को। उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आई। अगर पसंद आई तो लाइक करना मत भूलिए और इतनी दूर देखें तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो जरूर बनता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, until then bye bye and see you soon. Safe drive करना, कम आदमी को बिठा के चलाना ऑटो।